Hello and welcome to my channel. This is M. Rahi. Today we will discuss about the historical background of constitutions. इससे पहले हम लोगों ने बेसिक्स ऑफ पॉलिटी के बारे में डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोग बेसिक्स ऑफ पॉलिटी के वीडियोस को नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं, इससे बेनिफिट आपको ज़रूर होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में। इसमें कंपनी कैसे इंडिया आती है और धीरे-धीरे अपना अधिकार जमाना शुरू कर देती है। इसमें कैसे कैसे वो अधिकार लेता है, बैटल ऑफ प्लासी देखेंगे हम लोग सत्रह सौ सत्तावन में, फिर बैटल ऑफ बक्सर देखेंगे सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद देखेंगे सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, उसके बाद हम लोग लास्ट में देखेंगे regulating act सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में और इसके features के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। आइए हम लोग चलते हैं कि lecture five, the British came to India in sixteen century as traders granted by Elizabeth for fifteen years. यानी ब्रिटिशर्स मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के फॉर्म में वो, अ, एलिजाबेथ जो वहाँ की महारानी होती है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को परमिशन देती है पंद्रह साल के लिए कि आप पूर्वी देशों में और इंडिया में जाकर व्यापार कर सकते हैं। जैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया पहुंचती है तो यहाँ में तो यहाँ, अ, इंडिया में मुग़ल का शासन रहता है। फिर जब औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है सत्रह सौ सात ईस्वी में, तो औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद जो है मुग़ल साम्राज्य धीरे-धीरे कमज़ोर होने लगती है। उसके बाद फिर क्या होता है, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में बैटल ऑफ प्लासी होता है और इस युद्ध में कंपनी की सेना मुग़ल सेना को बुरी तरह से पराजित कर देती है। उसके बाद फिर बैटल ऑफ बक्सर आता है सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। इसमें भी कंपनी की जो सेना होती है वो मुग़ल सेना को बुरी तरह से पराजित करते हैं। उसके बाद लास्ट में क्या होता है, एक ट्रीटी होता है जिसे हम लोग इलाहाबाद यानी ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद कहते हैं, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में होती है। इसमें कंपनी को जो है अधिकार मिलता है, दीवानी अधिकार, यानी Britishers got Diwani right of Bengal, Bihar and Orissa. इसमें दीवानी अधिकार उसको मिल जाता है।
दीवानी अधिकार होता क्या है कि रेवेन्यू कलेक्शन आप कह सकते हैं, टैक्सेस का कलेक्शन बंगाल, बिहार और उड़ीसा में वो टैक्स का कलेक्शन कर सकता है। इससे क्या हुआ कि उसका पावर जो है धीरे धीरे इंक्रीज़ करना शुरू हो गया। उसके बाद कंपनी का जो रूल, शासन शुरू होता है सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ अंठावन तक इसका शासन चलता है। इसमें पहला जो एक्ट आता है वो रेगुलेटिंग एक्ट है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, ठीक है। इसके फीचर्स के बारे में हम लोग देख लेते हैं कि first act pass by British parliament, पहला एक्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि रिटे, first written constitution for company in Bengal, इसे कंपनी के लिए पहला लिखित संविधान भी कहा जाता है बंगाल में। उसके बाद हम लोग देखते हैं governor of Bengal as the governor general of Bengal. पहले जो बंगाल का गवर्नर होता था उसको गवर्नर जनरल के पद में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे फर्स्ट गवर्नर जनरल जो बनाया गया वो वॉरेन हेस्टिंग को बनाया गया, ठीक है। Governor of Madras and Bombay were made subordinate to governor general of Bengal, यानी बॉम्बे और मद्रास का जो गवर्नर था उसको बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन ला दिया गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे establishment of supreme court at Kolkata. Kolkata में सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में एक सुप्रीम कोर्ट का स्थापना हुआ। उसमें जो है एक सीजे यानी चीफ जस्टिस और तीन अदर जजेस थे। सीजे कौन था? एलिजा एम्पे, ठीक है। उसके बाद prohibited, prohibited servant of company from any private trades. Company में क्या हुआ था कि धीरे-धीरे करप्शन बढ़ने लगा था, तो क्या हुआ बाद में जो है जो प्राइवेट ट्रेड्स, ट्रेड्स हो रहा था उसको, अ, पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया ताकि करप्शन पर कंट्रोल किया जा सके। उसके बाद नोट के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। मैंने नोट लिखा है कि first, first governor of Bengal Lord Clive था, ठीक है, और last governor of Bengal Warren Hasting, और first governor general of Bengal जो बना वो भी वॉरेन हेस्टिंग ही बना। आइए हम लोग इधर हिंदी में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। दिसंबर सोलह सौ ईस्वी में ब्रिटिश यानी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आती है, ठीक है, व्यापार के लिए। एलिजाबेथ जो वहाँ की महारानी होती है उन्होंने पंद्रह साल का व्यापारिक अधिकार उसको दे देती है, ठीक है। उसके बाद उस समय जब कंपनी भारत आती है तो उस समय मुगल शासन रहता है और औरंगजेब की मृत्यु 1707 ईस्वी में हो जाती है। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी। दोनों युद्ध में क्या होता है, जो कंपनी की सेना होती है वो, अ, मुगल सेना को बुरी तरह से हरा देती है। उसके बाद फिर इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में होती है, में कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा का दीवानी अधिकार प्राप्त हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है कंपनी का शा-, कंपनी का शासन, ठीक है, सत्रह सौ तिहत्तर से अट्ठारह सौ अंठावन ईस्वी तक। इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि इससे पहला एक्ट इसमें आया था रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी। ये इसमें क्या हुआ, features कुछ था कि पहला अधिनियम पारित किया गया, पार्लियामेंट में पहला अधिनियम पारित किया गया था, वो क्या था, रेगुलेटिंग एक्ट था। फिर इसमें इसे ही लिखित संविधान कहा जाता है कंपनी के लिए। अब बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल के पद, पद में कन्वर्ट कर दिया गया और पहला जो गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग को बनाया गया, ठीक है। इस अधिनियम के द्वारा बम्बई एंड मद्रास प्रेसिडेंसी को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन लाने का प्रस्ताव किया गया, ठीक है। और establishment of supreme court at Kolkata सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। और इसका जो सीजे था, चीफ जस्टिस, वो था एलिजा एम्पे, ठीक है। और निजी व्यापार, व्यापार में प्रतिबंध लगा दिया गया करप्शन को कम करने के लिए। नोट, प्रथम गवर्नर ऑफ बंगाल जो था वो लॉर्ड क्लाइव था और लास्ट गवर्नर ऑफ बंगाल जो था वो वॉरेन हेस्टिंग और first governor general of Bengal जो था वो वॉरेन हेस्टिंग। तो आज हम लोगों ने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बारे में डिस्कस किया, रेगुलेटिंग एक्ट के features के बारे में डिस्कस किया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you.